गांव के बीचों बीच एक शांत और खुशहाल परिवार रहता था। इस परिवार के मुखिया थे ठाकुर जी, जिनका नाम था रामप्रसाद। रामप्रसाद बहुत मेहनती और ईमानदार किसान थे। उनके परिवार में उनकी पत्नी पार्वती और दो प्यारे बच्चे थे। पूरा गांव उनकी इज्जत करता था क्योंकि रामप्रसाद हमेशा दूसरों की मदद करने के लिए तैयार रहते थे। एक दिन रामप्रसाद अपनी पत्नी और बच्चों के साथ नजदीकी गांव में एक शादी में शामिल होने जा रहे थे। जाने से पहले उन्होंने अपने सबसे करीबी दोस्त मोहन से कहा, यार मोहन, मेरे परिवार का ख्याल रखना। मोहन ने हंसते हुए कहा, अरे ठाकुर, तुम चिंता क्यों करते हो? तुम हमेशा खुद मजबूत हो और तुम्हारा परिवार भी खुशहाल है। रामप्रसाद का परिवार खुशी खुशी नदिया के पार पहुंच गया। सब कुछ ठीक चल रहा था, लेकिन अचानक मौसम बदल गया। बादल घिर आए और बारिश तेज होने लगी। वे जल्दबाजी में घर लौटने का सोच ही रहे थे कि एक बड़ा हादसा हो गया। रामप्रसाद की नाव नदी के बीच में फंस गई और पानी का बहाव बहुत तेज था। किसी तरह बाकी लोग तो बच गए, लेकिन रामप्रसाद उस हादसे में अपनी जान गंवा बैठे। घर लौटकर पार्वती और उनके बच्चे पूरी तरह टूट गए। एक पल में उनका सब कुछ बदल गया था। घर चलाने वाला रामप्रसाद अब इस दुनिया में नहीं था और पार्वती के पास कोई भी आर्थिक सहारा नहीं बचा था। बच्चों की पढ़ाई, घर का खर्चा और जीवन की सारी जिम्मेदारियां अब पार्वती के कंधों पर आ गईं। वह समझ नहीं पा रही थी कि कैसे इस मुश्किल समय से गुजरे। कुछ दिन बाद रामप्रसाद के दोस्त मोहन घर आया और उसे पता चला कि रामप्रसाद ने कभी जीवन बीमा नहीं करवाया था और अगर रामप्रसाद ने समय रहते जीवन बीमा लिया होता तो आज उनके परिवार को आर्थिक तंगी से नहीं जूझना पड़ता। मोहन बहुत दुखी था क्योंकि उसने अपने दोस्त से कई बार कहा था कि भाई, जीवन बीमा करवा लो, हम नहीं जानते कि कब क्या हो जाए, ये तुम्हारे परिवार की सुरक्षा के लिए जरूरी है। लेकिन रामप्रसाद ने इसे कभी गंभीरता से नहीं लिया। अब मोहन ने पार्वती की मदद करने के लिए गांव वालों से चंदा इकट्ठा किया, लेकिन वह राशि बहुत कम थी और कुछ समय के बाद वह भी खत्म हो गई। इस हादसे के बाद गांव के सभी लोगों को एक बहुत बड़ा सबक मिला। उन्होंने समझा कि जीवन बीमा सिर्फ एक कागज नहीं है, बल्कि एक सुरक्षा कवच है जो आपके परिवार को अनचाही परिस्थिति में आर्थिक सुरक्षा देता है। और फिर गांव के मुखिया ने गांव वालों को समझाया, हम सब सोचते हैं कि हमें कुछ नहीं होगा, लेकिन जिंदगी में कुछ भी हो सकता है। हमें खुद और अपने परिवार की सुरक्षा के लिए जीवन बीमा जरूर करवाना चाहिए। ये हमारे परिवार को सिर्फ पैसों से नहीं, बल्कि सम्मान और सुरक्षा से भी जोड़े रखता है। इस घटना के बाद गांव के हर व्यक्ति ने अपने परिवार के लिए जीवन बीमा लिया, क्योंकि वे समझ गए थे कि जीवन की अनिश्चितताओं से निपटने के लिए ये सबसे महत्वपूर्ण कदम है। पार्वती ने भी गांव के बाकी लोगों को जागरूक करने का काम शुरू किया ताकि कोई और परिवार ऐसी त्रासदी का सामना न करे। तो दोस्तों, कहानी का संदेश स्पष्ट है कि जीवन अनमोल है, लेकिन जीवन बीमा उस अनमोल जीवन की सुरक्षा के लिए आवश्यक है। और हमें ये सीख मिलती है कि जीवन बीमा न केवल आपके परिवार को अनिश्चित भविष्य से सुरक्षित रखता है, बल्कि उन्हें आत्मनिर्भर और सुरक्षित जीवन जीने में मदद करता है। ये कहानी एक छोटे से गांव की है जहां हर कोई अपने साधारण जीवन में खुश था। गांव के बीचों बीच बहती एक नदी और उसके दोनों किनारों पर बसे थे दो परिवार। एक तरफ थे चौधरी जी और दूसरी तरफ थे ठाकुर साहब। दोनों परिवार एक दूसरे से अच्छे रिश्ते में बंधे थे। चौधरी जी के परिवार में उनका बेटा किशन, बहू राधा और एक प्यारी सी बेटी गुड़िया थी। वहीं ठाकुर साहब के परिवार में उनका बेटा अर्जुन, उनकी पत्नी और दो बच्चे रहते थे। किशन और अर्जुन बचपन से ही एक दूसरे के सबसे अच्छे दोस्त थे।
उनका एक दूसरे के परिवार के प्रति भी गहरा स्नेह था। जीवन का सफर धीरे धीरे चल रहा था, सब कुछ ठीक लग रहा था। लेकिन जीवन में कब कौन सा मोड़ आ जाए, कोई नहीं जानता। एक दिन गांव में भयंकर बाढ़ आ गई। नदी के तेज बहाव ने चारों तरफ तबाही मचानी शुरू कर दी। अर्जुन, जो अपने परिवार को बचाने की कोशिश कर रहा था, अचानक नदी के तेज बहाव में फंस गया। किशन ने अपने दोस्त को बचाने के लिए नदी में छलांग लगाई। किसी तरह अर्जुन को तो बचा लिया, लेकिन किस्मत ने किशन का साथ नहीं दिया। किशन नदी के बहाव में बह गया और उसके परिवार पर दुखों का पहाड़ टूट पड़ा। किशन के जाने के बाद राधा और गुड़िया अकेले हो गए। उनके पास अब कोई सहारा नहीं था। चौधरी जी बूढ़े हो चुके थे और खेतों की देखभाल करने में असमर्थ थे। परिवार आर्थिक तंगी से जूझने लगा। गुड़िया की पढ़ाई छूट गई और राधा के पास घर चलाने के लिए पैसे नहीं थे। धीरे धीरे सब कुछ टूटने लगा। अर्जुन और उसके परिवार ने मदद की कोशिश की, परंतु एक हद तक ही। कुछ महीने बाद गांव में एक बीमा एजेंट आया। वह जब चौधरी जी के घर पहुंचा, तब राधा ने उससे पूछा, अगर किशन ने पहले ही जीवन बीमा करवा लिया होता तो क्या हमारा आज का जीवन कुछ और होता? एजेंट ने गंभीरता से जवाब दिया, जी हाँ, अगर किशन ने जीवन बीमा लिया होता तो आज उसकी कमी तो महसूस होती, लेकिन आर्थिक तंगी का सामना नहीं करना पड़ता। उसकी बीमा राशि आपके और गुड़िया के भविष्य को सुरक्षित रखती। उसने राधा को समझाया कि जीवन बीमा न केवल आर्थिक सुरक्षा देता है, बल्कि परिवार को भविष्य में आत्मनिर्भर बनाता है। जीवन में अनिश्चितताएं होती हैं, लेकिन जीवन बीमा परिवार को इन अनिश्चितताओं से बचाने का एक सशक्त माध्यम है। राधा और अर्जुन को ये बात गहराई से समझ में आ गई। अर्जुन ने तुरंत अपने परिवार के लिए जीवन बीमा करवाया और गांव के अन्य लोग भी इस घटना से प्रेरित होकर अपने भविष्य के लिए बीमा करवाने लगे। तो दोस्तों, इस कहानी का संदेश सीधा है कि जीवन अनिश्चित है और हमें अपने परिवार के भविष्य को सुरक्षित करने के लिए जीवन बीमा का सहारा लेना चाहिए। यह न सिर्फ हमारे जीवन की सुरक्षा करता है, बल्कि हमारे जाने के बाद भी हमारे परिवार को सुरक्षित रखता है। और इस कहानी ने गांव के सभी लोगों को जीवन बीमा का महत्व समझा दिया और हर कोई इसे अपने जीवन का हिस्सा बनाने लगा। गांव की हरी भरी वादियों के बीच एक छोटा सा गांव था, जहां सूरज और चांद की किरणों से जगमगाती नदिया के पार रहने वाले रामू काका का परिवार था। रामू काका एक मेहनती किसान थे, जिनकी दुनिया उनकी पत्नी लक्ष्मी और दो प्यारे बच्चे, गोपाल और सीमा, के इर्द गिर्द घूमती थी। हर सुबह रामू काका खेतों में जाकर अपने परिवार के लिए मेहनत करते थे और लक्ष्मी घर संभालती थी। रामू काका का सपना था कि वे अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा दें और उनका भविष्य उज्जवल हो। हालांकि रामू काका हमेशा अपने परिवार की खुशियों के बारे में सोचते थे, पर वे भविष्य की अनिश्चितताओं पर ज़्यादा ध्यान नहीं देते थे। एक दिन गांव के एक जीवन बीमा एजेंट रमेश काका ने रामू से कहा, भाई, जीवन बीमा ले लो, क्या पता कल क्या हो, जीवन बड़ा अनिश्चित है। रामू हंसते हुए बोले, अरे भाई, हमें कुछ नहीं होगा। मैं मेहनत करूंगा और मेरे बच्चे और परिवार अच्छे से रहेंगे। बीमा की क्या ज़रूरत। और बिना ज़्यादा सोचे उन्होंने रमेश की सलाह को टाल दिया। लेकिन एक दिन मौसम अचानक बिगड़ गया। आसमान में काले बादल छा गए और गांव में तेज आंधी और बारिश आई। रामू काका अपनी फसल की सुरक्षा के लिए खेत की ओर भागे, लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर था।
आंधी के दौरान रामू काका पर एक भारी पेड़ गिर गया। उनका तुरंत निधन हो गया। परिवार पर जैसे दुखों का पहाड़ टूट पड़ा। लक्ष्मी और उनके बच्चों के लिए यह एक असहनीय दर्द था। न केवल रामू काका का जाना उनके लिए एक गहरा व्यक्तिगत नुकसान था, बल्कि आर्थिक संकट भी उनके जीवन में अचानक से आ गया। रामू की अनुपस्थिति में उनकी आय का कोई साधन नहीं रहा। घर की जिम्मेदारियां और बच्चों की शिक्षा के सपने अधूरे रह गए। कुछ दिनों बाद रमेश काका घर आए और उन्होंने लक्ष्मी को समझाया, जीवन बीमा का मकसद केवल किसी अनहोनी से बचाव नहीं है, बल्कि यह आपके परिवार की सुरक्षा की गारंटी है। अगर रामू काका ने जीवन बीमा लिया होता तो आज आपको आर्थिक संकट का सामना नहीं करना पड़ता। लक्ष्मी की आंखों में आंसू आ गए। उसे अब एहसास हो गया कि अगर रामू ने जीवन बीमा लिया होता तो आज उनके बच्चों की शिक्षा और भविष्य सुरक्षित होते। रमेश काका ने समझाया कि जीवन बीमा सिर्फ पैसे नहीं देता, ये हमारे अपनों के लिए एक सुरक्षा कवच है, जो हमारे जाने के बाद भी उन्हें सहारा देता है। समय बीतने के साथ लक्ष्मी ने अपने बच्चों को संभालने का संकल्प लिया। उसने रमेश काका की सलाह पर जीवन बीमा लिया ताकि भविष्य में ऐसी कोई अप्रत्याशित परिस्थिति आ जाए तो उसका परिवार सुरक्षित रहे। उसने गोपाल और सीमा को ये सीख दी कि जीवन में मेहनत जरूरी है, लेकिन अनिश्चितताओं के लिए तैयारी भी उतनी ही महत्वपूर्ण है। कहानी सुनकर गांव के सभी लोग जीवन बीमा के महत्व को समझ गए। उन्होंने महसूस किया कि परिवार की सुरक्षा सबसे पहले आती है और जीवन बीमा ही वह माध्यम है जिससे हम अपने परिवार के भविष्य को सुरक्षित कर सकते हैं। ये कहानी हमें ये सिखाती है कि चाहे हमारी जिंदगी कितनी भी खुशहाल हो, लेकिन भविष्य की अनिश्चितताओं से हमें हमेशा तैयार रहना चाहिए। जीवन बीमा न सिर्फ एक आर्थिक सुरक्षा है, बल्कि यह हमारे परिवार के लिए हमारे प्यार का प्रतीक भी है, जो हमारे जाने के बाद भी उन्हें सहारा देता है। गंगा किनारे बसा एक छोटा सा गांव था, जहां रामू और उसका परिवार रहते थे। रामू एक साधारण किसान था। उसकी पत्नी सावित्री और दो छोटे बच्चे गोपाल और राधा उसका पूरा संसार थे। रामू की मेहनत और ईमानदारी से गांव के लोग उसका आदर करते थे, लेकिन उसकी एक कमी थी, वह भविष्य के बारे में ज़्यादा नहीं सोचता था। सावित्री हमेशा रामू से कहती, सुनो जी, हमने जो थोड़ी सी जमीन और ये छोटा सा घर बनाया है, बस यही हमारे बच्चों का सहारा है। अगर तुम्हारे साथ कुछ हो गया तो हमारा क्या होगा? लेकिन रामू हंसकर कहता, अरे सावित्री, भगवान सब देखता है, मेरे साथ कुछ नहीं होगा, चिंता मत करो। और बात वहीं खत्म हो जाती। एक दिन रामू खेतों में काम कर रहा था। अचानक आंधी तूफान आया और तेज बारिश शुरू हो गई। रामू भागता हुआ घर पहुंचा, लेकिन दूसरे दिन पता चला कि वह भीगने के कारण बुरी तरह बीमार हो गया है। डॉक्टर ने बताया कि उसकी हालत गंभीर है और उसे शहर के बड़े अस्पताल में इलाज के लिए ले जाना पड़ेगा। घर की आर्थिक स्थिति पहले से ही कमजोर थी और अस्पताल के भारी खर्चों ने रामू के परिवार को टूटने के कगार पर ला दिया। चंद दिनों बाद रामू की हालत और बिगड़ गई और वह दुनिया से विदा हो गया। सावित्री और बच्चों के ऊपर दुखों का पहाड़ टूट पड़ा। न कोई आर्थिक सहारा, न कोई जमीन बेचने लायक थी। सावित्री ने सोचा, अगर रामू ने जीवन बीमा लिया होता तो आज हम इतनी मुसीबतों में न होते। उसी गांव में रामू का एक दोस्त था, मोहन, जिसने कुछ साल पहले ही जीवन बीमा लिया था। मोहन ने अपने परिवार की सुरक्षा के लिए बीमा करवाया था, हालांकि उस समय भी रामू ने मजाक उड़ाया था।
कुछ महीनों बाद मोहन भी एक हादसे में चल बसा, लेकिन उसके परिवार की हालत सावित्री की तरह नहीं थी। मोहन के बीमा के पैसों से उसकी पत्नी ने बच्चों की पढ़ाई लिखाई जारी रखी और अपना जीवन सम्मानपूर्वक जीने लगी। उसकी पत्नी कहती, मोहन ने हमारी जिंदगी में अंधकार के समय भी उजाले की व्यवस्था कर रखी थी। अगर उसने जीवन बीमा न करवाया होता तो हमारा भी वही हाल होता जो सावित्री का हो रहा है। इस घटना के बाद गांव के लोग समझ गए कि जीवन अनिश्चितताओं से भरा हुआ है। जीवन बीमा सिर्फ एक कागज का टुकड़ा नहीं है, बल्कि एक सुरक्षा कवच है जो मुश्किल समय में परिवार को आर्थिक रूप से सहारा देता है। रामू की दुखद कहानी ने सबकी आंखें खोल दीं। सावित्री ने भी बाद में समझा कि जीवन बीमा कितना महत्वपूर्ण है। इसलिए कहानी का सार यही है कि जीवन अनमोल है और उसकी सुरक्षा की जिम्मेदारी हमारी है। चाहे आप कितने ही स्वस्थ या मजबूत हों, आने वाले कल का कोई भरोसा नहीं है। यदि आप अपने परिवार की सही मायनों में चिंता करते हैं तो आज ही जीवन बीमा लें और उन्हें सुरक्षित रखें। गंगा किनारे बसे छोटे से गांव में एक सीधी सादी और खुशहाल जिंदगी जीने वाला एक परिवार था। परिवार में रामू, उनकी पत्नी सीता और उनके दो बच्चे गुड़िया और छोटू रहते थे। रामू गांव के एकमात्र खेतिहर मजदूर थे, जिनकी कमाई से ही घर चलता था। हालांकि जीवन में उन्हें किसी तरह की कमी नहीं थी, लेकिन रामू अक्सर सोचते थे कि अगर कभी कोई बड़ी मुसीबत आई तो उनका परिवार क्या करेगा। पर फिर वो सोचते, भगवान पर भरोसा है, सब ठीक रहेगा। रामू का सबसे अच्छा दोस्त था मुकेश, जो हमेशा उसे जीवन बीमा लेने के लिए कहता था। मुकेश ने अपने खुद के अनुभव से रामू को समझाया, रामू, जिंदगी का कोई भरोसा नहीं। आज हम हैं, कल नहीं। अगर कुछ हो जाए तो बीमा से परिवार को सहारा मिलेगा। मैं भी अपने परिवार के लिए जीवन बीमा ले चुका हूँ। लेकिन रामू ने कभी मुकेश की बात को गंभीरता से नहीं लिया। उसे लगता था कि बीमा सिर्फ शहरों में रहने वालों के लिए है, गांव वालों के लिए नहीं। एक दिन गांव में भयंकर बाढ़ आ गई। गांव के लोग सब कुछ छोड़कर ऊंचे इलाकों की ओर भागने लगे। रामू ने भी अपने परिवार को बचाने की कोशिश की, लेकिन दुर्भाग्यवश नदी की तेज धारा रामू को बहा ले गई। गांव में सब लोग गहरे सदमे में थे और सबसे ज्यादा दुखी थी उसकी पत्नी सीता, जो अब बच्चों के भविष्य को लेकर बहुत परेशान थी। बाढ़ के बाद जब सब लोग अपने घर लौटे तो सीता के पास कोई सहारा नहीं था। खेत तबाह हो चुके थे, घर उजड़ चुका था और सबसे बड़ी बात, रामू अब उनके साथ नहीं था। परिवार के लिए कोई आय का स्रोत नहीं बचा था। इस संकट की घड़ी में मुकेश ने सीता का हाथ थामा और उसे दिलासा दी। मुकेश ने कहा, रामू ने तो बीमा नहीं लिया, लेकिन अगर उसने लिया होता तो आज तुम्हें इतनी मुश्किलें नहीं झेलनी पड़ती। तुम्हारे बच्चों की पढ़ाई, घर का खर्चा, सब कुछ आसानी से चल सकता था। सीता की आंखों में आंसू थे, लेकिन अब उसे समझ आ गया था कि जीवन बीमा की क्या अहमियत होती है। मुकेश ने अपनी बीमा पॉलिसी दिखाते हुए समझाया, देखो सीता, मैंने अपने परिवार के लिए बीमा करवाया है। अगर कभी मुझे कुछ हो गया तो मेरे परिवार को कम से कम आर्थिक परेशानी नहीं होगी। कहानी सुनकर गांव के बाकी लोग भी सोच में पड़ गए। सभी ने महसूस किया कि जीवन अनिश्चित है और बीमा एक ऐसी सुरक्षा है जो किसी भी अनहोनी के बाद परिवार को सहारा दे सकता है।
धीरे धीरे पूरे गांव ने जीवन बीमा के महत्व को समझा और बीमा पॉलिसी लेने लगे। तो दोस्तों, कहानी का संदेश यही है कि जीवन बीमा सिर्फ एक कागज का टुकड़ा नहीं है, यह आपके परिवार के भविष्य की सुरक्षा है। रामू की तरह असमय मृत्यु से परिवार को बर्बाद होने से बचाने का एकमात्र उपाय यही है कि हम आज ही जीवन बीमा लें। जिंदगी का कोई भरोसा नहीं, लेकिन बीमा आपके परिवार को भविष्य की अनहोनी से बचा सकता है। ये कहानी एक छोटे से गांव के ईमानदार और मेहनती युवक चंदन की है। चंदन बचपन से ही जिम्मेदार और दिल का साफ इंसान था। वह अपने माता पिता, भाई बहन और अपने प्यारे दोस्त गंगा के साथ खुशहाल जीवन बिता रहा था। गंगा उसकी बचपन की दोस्त थी और दोनों के बीच एक खास रिश्ता था। जैसे जैसे समय बीतता गया, उनके बीच की दोस्ती प्यार में बदल गई और आखिरकार दोनों की शादी हो गई। शादी के बाद चंदन और गंगा का जीवन और भी खूबसूरत हो गया। लेकिन चंदन हमेशा एक बात से चिंतित रहता था, परिवार की सुरक्षा। वह जानता था कि जीवन अनिश्चित है और किसी भी समय कुछ भी हो सकता है। चंदन का सबसे बड़ा डर यह था कि अगर उसके साथ कुछ हो गया तो उसके परिवार का क्या होगा। एक दिन गांव में एक दुर्घटना हो गई। उसके पड़ोसी रामलाल, जो एक किसान थे, एक हादसे में अपनी जान गंवा बैठे। रामलाल के पास कोई जीवन बीमा नहीं था और उनके परिवार पर बहुत बड़ा आर्थिक बोझ आ गया। ये देखकर चंदन की आंखों में आंसू आ गए। उसने सोचा, अगर मेरे साथ भी कुछ ऐसा हुआ तो मेरे परिवार का क्या होगा। यह विचार चंदन को चैन से बैठने नहीं दे रहा था। उसी दिन उसने गांव के पोस्ट ऑफिस जाकर एक बीमा एजेंट से मुलाकात की और जीवन बीमा के बारे में जानकारी ली। उसने जीवन बीमा लिया ताकि अगर उसके साथ कुछ भी अनहोनी हो जाए तो उसके परिवार को आर्थिक संकट का सामना न करना पड़े। समय बीतता गया और चंदन और गंगा का एक प्यारा सा बेटा हुआ। उनका जीवन हंसी खुशी चल रहा था, लेकिन भाग्य को कुछ और ही मंजूर था। एक दिन चंदन को अचानक दिल का दौरा पड़ा और वह चल बसा। गंगा और उसके परिवार पर मानो पहाड़ टूट पड़ा। सब कुछ बिखर गया, लेकिन एक चीज जिसने गंगा और उसके परिवार को संभाला, वह था चंदन का लिया हुआ जीवन बीमा। बीमा की राशि ने न केवल गंगा के जीवन को आर्थिक रूप से सुरक्षित किया, बल्कि उसके बेटे के भविष्य को भी सुनिश्चित किया। गंगा ने चंदन की दूरदर्शिता के लिए उसका आभार व्यक्त किया और सोचा, अगर चंदन ने ये बीमा नहीं लिया होता तो आज हमारा क्या होता। तो दोस्तों, ये कहानी बताती है कि जीवन बीमा केवल पैसे का निवेश नहीं है, बल्कि यह आपके परिवार की सुरक्षा और भविष्य की योजना है। जीवन अनिश्चित है, लेकिन एक सही फैसला आपके परिवार को मुश्किल समय में आर्थिक संकट से बचा सकता है। तो दोस्तों, देखा जाए तो जीवन की अनिश्चितताओं से बचने का सबसे सही उपाय जीवन बीमा है। यह एक ऐसा सुरक्षा कवच है जो हमारे जाने के बाद भी हमारे परिवार का सहारा बनता है। गांव के बीचों बीच बहती थी नदिया और उसके पार बसा था रामू का सुंदर सा गांव। रामू एक मेहनती किसान था जिसने अपने पूरे जीवन में केवल अपने परिवार के भविष्य के बारे में सोचा।
उसकी पत्नी गीता और दो छोटे बच्चे सोनू और मोनू उसकी जिंदगी की धुरी थे। रामू अपने खेतों में दिन रात मेहनत करता ताकि उसके बच्चों को वह सुखी जीवन दे सके जो उसने खुद कभी नहीं देखा। लेकिन रामू की एक आदत थी, वह हर मुसीबत का सामना खुद करता और कभी जीवन बीमा लेने की जरूरत नहीं समझी। उसे लगता था कि वह हमेशा अपने परिवार के लिए रहेगा और उन्हें सुरक्षित रखेगा। एक दिन गांव में बड़ा मेला लगा। रामू अपने परिवार के साथ मेला देखने गया। वहां एक जीवन बीमा एजेंट से उसकी मुलाकात हुई, जिसने उसे समझाने की कोशिश की कि जीवन बीमा क्यों जरूरी है। लेकिन रामू हंसकर कहता, मैं तो स्वस्थ हूँ, मुझे क्या होगा? मेहनत करता हूँ और अपने परिवार को खुद संभाल सकता हूँ। समय बीतता गया। एक दिन अचानक एक तूफान आया। बारिश इतनी तेज थी कि नदिया का जलस्तर बढ़ता गया। रामू अपने खेतों से घर लौट रहा था, लेकिन रास्ते में उसे नदिया पार करनी पड़ी। वह नाव में था, लेकिन तूफान की वजह से नाव पलट गई। रामू ने खुद को बचाने की बहुत कोशिश की, लेकिन पानी की ताकत के आगे वह हार गया। गांव में खबर फैली कि रामू अब इस दुनिया में नहीं रहा। गीता पर दुखों का पहाड़ टूट पड़ा। वह सोच भी नहीं सकती थी कि उसका जीवन एक ही पल में इतना बदल जाएगा। बच्चों के भविष्य की चिंता और घर के खर्चों की बोझ ने गीता को कमजोर कर दिया। उसके पास कोई साधन नहीं था। रामू ने कभी बीमा नहीं लिया था, इसलिए उसे कहीं से कोई मदद नहीं मिली। कुछ ही महीनों में गीता और उसके बच्चे आर्थिक तंगी से जूझने लगे। गीता को दिन रात काम करना पड़ा ताकि वह अपने बच्चों को खाना खिला सके और उन्हें पढ़ा सके। उसका जीवन संघर्ष से भर गया और हर दिन उसे रामू की वह बात याद आती कि अगर उसने जीवन बीमा लिया होता तो आज ये हालात न होते। तो दोस्तों, इस कहानी से यह समझ आता है कि जीवन बीमा एक सुरक्षा कवच है, क्योंकि जीवन में हम कितनी भी मेहनत कर लें, लेकिन जीवन की अनिश्चितताओं से बच पाना मुश्किल है। रामू के परिवार की स्थिति उस दिन बेहतर होती अगर उसने अपने परिवार के लिए जीवन बीमा ले लिया होता। तो जीवन बीमा न केवल हमारे जीवन की सुरक्षा करता है, बल्कि हमारे परिवार को भी भविष्य में आर्थिक मदद देने का एक जरिया है। जीवन बीमा का मतलब है कि अगर कभी हम इस दुनिया से चले जाएं, तो हमारे परिवार को आर्थिक तंगी का सामना नहीं करना पड़ेगा। इसलिए कहानी का अंत हमें ये सिखाता है कि जीवन बीमा हमारी मेहनत और प्यार का सबसे बड़ा सबूत हो सकता है। हमें न केवल अपने परिवार के वर्तमान के बारे में सोचना चाहिए, बल्कि उनके भविष्य की सुरक्षा भी सुनिश्चित करनी चाहिए, क्योंकि जो आज है वह कल न हो। जीवन बीमा आपके अपनों के लिए आपका सबसे बड़ा सुरक्षा कवच है। गांव के किनारे बहती गंगा नदी के पार एक छोटा सा गांव बसा था, जहां जीवन की सरलता और पारिवारिक बंधनों का गहरा महत्व था। इसी गांव में रहते थे चंदर और गंगा, जो भाई बहन की तरह एक दूसरे के साथ पले बड़े थे। गंगा के माता पिता का देहांत बचपन में ही हो गया था और चंदर के माता पिता ने उसे अपने परिवार का हिस्सा बना लिया था। दोनों के बीच प्यार और समझदारी का बंधन था। चंदर गांव का सबसे मेहनती किसान था। उसका सपना था कि वो अपने छोटे से परिवार को हर खुशी दे सके। उसकी पत्नी जमुना और दो प्यारे बच्चे उसकी दुनिया थे। वो दिन रात मेहनत करता ताकि उसका परिवार सुरक्षित और खुशहाल रहे। लेकिन उसके जीवन में एक अनदेखा खतरा मंडरा रहा था, जिसका उसे एहसास नहीं था, भविष्य की अनिश्चितताएं। एक दिन चंदर खेत में काम कर रहा था, तभी मौसम अचानक खराब हो गया।
भारी बारिश और तूफान ने खेत में तबाही मचा दी। चंदर ने किसी तरह अपने परिवार को सुरक्षित किया, लेकिन तूफान के बाद उसका शरीर कमजोर पड़ने लगा। कुछ दिनों बाद उसकी तबीयत बिगड़ गई और उसे शहर के बड़े अस्पताल में भर्ती करना पड़ा। खर्च बढ़ने लगा और चंदर के पास इलाज के लिए पैसे नहीं बचे। गांव के लोग मदद के लिए आगे आए, पर सबकी सीमा थी। कुछ ही समय बाद चंदर का इलाज नहीं हो पाया और उसकी असमय मृत्यु हो गई। उसके बाद जमुना और बच्चों पर दुखों का पहाड़ टूट पड़ा। आर्थिक तंगी के कारण उनका घर गिरवी रखना पड़ा और उनके पास भविष्य की कोई योजना नहीं थी। गंगा, जो चंदर को भाई की तरह मानती थी, उसने जमुना और बच्चों को संभालने की पूरी कोशिश की, पर आर्थिक संकट से लड़ पाना मुश्किल था। इसी दौरान गांव में बीमा एजेंट मोहन आया। उसने देखा कि किस तरह चंदर के परिवार की हालत हो गई है। मोहन ने गंगा और गांव वालों से बात की और उन्हें समझाया कि अगर चंदर ने समय रहते एक जीवन बीमा लिया होता तो उसके परिवार को ये आर्थिक संकट न झेलना पड़ता। जीवन बीमा सिर्फ पैसा नहीं है, ये परिवार की सुरक्षा का कवच है, जो किसी अप्रत्याशित घटना के बाद भी आपके परिवार को एक सुरक्षित भविष्य दे सकता है। मोहन ने गंगा और गांव वालों को जीवन बीमा के महत्व के बारे में विस्तार से समझाया। उसने बताया कि एक छोटी सी प्रीमियम राशि देकर आप अपने परिवार को भविष्य की अनिश्चितताओं से बचा सकते हैं। गंगा, जो अपने भाई चंदर की कमी को महसूस कर रही थी, ने तुरंत यह निर्णय लिया कि वो और गांव के सभी लोग जीवन बीमा लेंगे, ताकि किसी भी अप्रिय घटना के बाद उनका परिवार सुरक्षित रहे। तो दोस्तों, कहानी का अंत इस शिक्षा के साथ हुआ कि जीवन कभी भी अनिश्चित हो सकता है, लेकिन सही योजना और समझदारी से आप अपने परिवार को हर मुश्किल से बचा सकते हैं। जीवन बीमा न सिर्फ एक आर्थिक सुरक्षा है, बल्कि यह आपके परिवार के भविष्य की अनमोल गारंटी भी है। तो कहानी का संदेश यही है कि अपने परिवार के भविष्य को सुरक्षित करें, आज ही जीवन बीमा लें। क्योंकि इस इमोशनल और रोमांचक कहानी के माध्यम से यह बात सामने आती है कि जीवन की अनिश्चितताओं से लड़ने का सबसे अच्छा तरीका जीवन बीमा है। अपने परिवार की सुरक्षा के लिए इसे नज़रअंदाज न करें, क्योंकि एक छोटी सी चूक उनके भविष्य को अंधकार में धकेल सकती है। ये कहानी एक छोटे से गांव की है, जहां गंगा और सुरेश नाम के दो भाई अपनी माता के साथ रहते थे। गंगा, बड़ा भाई, एक मेहनती किसान था और अपनी जिम्मेदारियों को बखूबी निभाता था। उसके छोटे भाई सुरेश की पढ़ाई में बहुत रुचि थी और गंगा ने ठान लिया था कि वह अपने भाई को शहर भेजेगा ताकि वह अच्छी शिक्षा हासिल कर सके। गंगा का सपना था कि उसके परिवार को कभी कोई आर्थिक परेशानी न हो। वह दिन रात खेतों में मेहनत करता और अपनी माँ और भाई के लिए बेहतर भविष्य की तैयारी करता। लेकिन गंगा के मन में एक बात हमेशा चुभती थी, अगर मेरे साथ कुछ हो गया तो मेरे परिवार का क्या होगा। गंगा का एक दोस्त था रामू, जिसने कुछ समय पहले जीवन बीमा लिया था। वह गंगा को हमेशा समझाता था कि जीवन बीमा लेना बहुत ज़रूरी है, खासकर तब जब कोई अपने परिवार की जिम्मेदारी निभा रहा हो। लेकिन गंगा अपनी ज़रूरतों को नज़रअंदाज कर इसे टालता रहा। उसने सोचा था कि उसकी मेहनत ही उसके परिवार का सहारा है और भविष्य में सब कुछ ठीक रहेगा। एक दिन गंगा अपने खेतों में काम कर रहा था, तभी एक भयंकर तूफान आया। तूफान के दौरान एक बड़ा पेड़ गिर गया, जिससे गंगा गंभीर रूप से घायल हो गया।
गाँव वालों ने उसे अस्पताल पहुंचाया, लेकिन उसकी हालत बहुत नाजुक थी। डॉक्टरों ने उसे बचाने की पूरी कोशिश की, लेकिन गंगा अपने परिवार को हमेशा के लिए छोड़कर चला गया। गंगा के जाने के बाद सुरेश और उनकी मां का जीवन पूरी तरह बदल गया। खेत की कमाई बंद हो गई और परिवार पर कर्ज का बोझ बढ़ने लगा। सुरेश की पढ़ाई छूट गई और उनकी मां को घर चलाने के लिए दूसरों के घरों में काम करना पड़ा। अगर उस समय गंगा ने जीवन बीमा लिया होता तो उसकी मृत्यु के बाद उसके परिवार को आर्थिक तंगी का सामना न करना पड़ता। बीमा की राशि से सुरेश अपनी पढ़ाई पूरी कर सकता और उनकी मां को भी कड़ी मेहनत नहीं करनी पड़ती। रामू ने इस बात को गांव के लोगों के सामने रखा और गंगा की कहानी से सबक लेते हुए हर व्यक्ति ने जीवन बीमा लिया। तो दोस्तों, गंगा की कहानी हमें सिखाती है कि भविष्य की अनिश्चितताओं को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। जीवन बीमा हमारे परिवार के लिए एक सुरक्षा कवच की तरह होता है, जो हमारे जाने के बाद भी उन्हें आर्थिक सुरक्षा प्रदान करता है। जीवन बीमा न केवल हमें सुरक्षित महसूस कराता है, बल्कि हमारे परिवार को भी एक मजबूत भविष्य की ओर बढ़ने का हौसला देता है। और फिर इस कहानी के बाद गांव में कोई भी व्यक्ति जीवन बीमा लिए बिना नहीं रहा, क्योंकि उन्होंने गंगा की कहानी से एक अनमोल सीख पाई, जीवन का कोई भरोसा नहीं, लेकिन परिवार की सुरक्षा हमारे हाथों में है।